नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस नए वीडियो में इस वीडियो में हम देखेंगे कि कुछ पादप तंतु कि जो हमारे पादप तंतु होते हैं या फिर पादप या पाधों से प्राप्त तंतु होते हैं वो हमें कहां से प्राप्त होते हैं और उनके सरोत कौन कौन उसे है तो एक सुरोथ तो हमें रूई से मिलता है तो जो रूई होता है वो किस तरह से होता है आईए इसके बारे में हम बात करते हैं तो रूई तो हमने देखा है कहां पर कि जब हम दिवाली मनाते हैं या फिर जब दिवाली का तिवार आता है दिपावली का तिवार तो उस से टेल में भीगो करके जला देते हैं, तो क्या आपको पता है कि ये रूई कहां से आते हैं? तो रूई जो होते हैं, ये इनके लिए एक विशेस प्रकार का पौधा जो है, वो पाया जाता है, तो अगर आपको रूई देखना है, तो आप उसे, उसकी एक खेती की जाती है, आप वहाँ पर देख सकते हैं तो रूई का हमारे जीवन में बहुत ही ज्यादा उपियोग होता है इसका उपियोग हम गद्दा रजाई या फिर तकिया आधि में करते हैं जिससे कि हमें आरामधायक मिलती हैं तो सब हमें काम करते हैं कि हम थोड़ी रूई ले लेते हैं और थोड़ा थोड़ा खीचते हैं ठीक है जैसे कि सपोच किजिए हमने हाँ पे एक रूई ले लिया और इसे अपने हाथों से पकड़ लिया ठीक है और इसे खीच करके यहां पे हमारे एक हाथ से इसको हम गोल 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 गुमा रहे हैं तो यह रूई क्या करेगा यह एक धागे के रूप में परिवर्तित हो जाएगा एक धागे के रूप में परिवर्तित हो जाता है तो अगर आप इसका प्रिक्षन करो तो जो छोटी पतली लड़िया होती है जिसमें हम क्या होते हैं ये कपास के तंतूओं से बनी होती है ठीक है तो क्या आपको पता है कि ये ज जाती है तो जो इसके श्रोत है वो रूई का मुख्सोद क्या है वो कपास है और कपास के पौधे जो है वो उगाया जाते हैं कपास के पौधों के लिए तो कुछ उसके प्राकृतिक रूप से अवर्शक्ताएं होती है कि उसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए वहाँ की जलवाय भी होना चाहिए जलवाय भी होनी चाहिए और मिट्टी भी होनी चाहिए कि वो उसमें अच्छी तरह से क्या कर सके ग्रोध कर सके तो उसके लिए हमें काली मिट्टी कौंसी मिट्टी काली मिट्टी और जो उसका जलवायू होगा वह किस तरह का होगा उश्ल जलवायू तो यह आप यहां पर जिफ्टर दिखाया गया है कपास के पादप का खेत हैं तो इसमें आपको कपास ये पाधन आपको दिखाए दे रहे होगी कपास के और ये जो आपको बर्फ के गोलों की तरह दिख रहे हैं ये ये सब इतच क्ली हैं एक है यह पलन दल लेकिन धीरे धीरे अब ये क्या कर रहा है बढ़ गया है तो जब छोटे रहते हैं तब उनका कर किस तरह होता है। नीबू की तरह होता है ुझसे हम कपास बोलक कहते है .. जो ये म लोग अफिसे चोधी महिं लुत दीए ये बढें . तो यह मलें ये की पॉदा है ठीक है और यहाँ पर इसका फ्ञल तो अभी यह और किया है इस तर यह कभी गौल की यह तो इसे कृफ you कापास के ब्रिव क्रिक्श है कि यह कफास के पॉदे में तो कापास गॉल होगो है इसका आकार क्या होगा वो नीबू की तरह होगा किसकी तरह नीबू की तरह होगा ठीक है तो फिर इसके बाद जब ये परिपक हो जाते हैं परिपक होने का मतलब कि जब ये अच्छे से पक जाते हैं तो क्या करते हैं ये जो नीबू की तरह इसके कपास गोलक हैं ये फूड जाते ह तो जब यह फूड जाते हैं तो इसके बीच जो हां वो तूट करके खुल जाएंगे जो कपास तंतू है वो क्या करेंगे बाहर आ जाएंगे और आप कपास तंतू के बीच को भी देख सकते हो कि कपास का जो तंतू होता है उसके अंदर के बीच जो है वो किस तरह से पाए ज जाता है और दूसरा अगर आप जैसे की मानियें जो हमारे पास कपास बॉल है मानिजी हमने इस वो चुन लिया है तो यह कुछ हमें इस प्रकार के छोटे-छोटे गोले के रूप में मिलेंगे ठीक है तो इन्हें हम क्या करेंगे हाथ हाथों से यहाँ पर देख सकते हो कि यह जो आदमी है इसे हाथों से क्या कर रहा है अच्छे से बना रहा है तो जो कपास होता है कपास के अंदर तो बीज हो गए या फिर मतलब मान लेजीए कि आप कोई भी फल ले ले लेते हो तो उस फल के अंदर उस फल का बीज रहेगा तो हमने जो कपास यहाँ पे कपास के ब में दिखाया गया कि यह जो आदमी है कपास जो है इससे बीज को ये अलग कर रहा है अब हम बात करते हैं जूट और पटसन, जिसे जूट या पटसन कहते हैं तो जो जूट होता है ये भी एक bureaucracy का कपास की तरह पउधा होता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इसे इसें के तभी हम काट लेंगे थैड आ हमारे काम लायक होंगे तो भारत में जो इसकी जाद हो वर्षा रियुश्यों की जाती है ये ओप पर्चन का पादब दिख रहा है तो इसका जो खेतई होगी वो वर्षा के समय ही होती है Normally was a है क्या करें गई है अब इसके ju کように can आपको तना दिख रहा है यह तना है ठीक है इसको हम पानी में क्या करेंगे बिगो देंगे काटेंगे इसकी पतियों और फूलो फलो आज को अलग कर लेंगे और इसका जो यह सेश भाग तना बच जाएगा इसे हम क्या करेंगे पानी में 2-3 दिन तक जो है डुबो कर रख द प्रप्धू को निकाल करके वस्त्र बना लेंगे इसे पहले इक सबहुतै साथ फिर अपप सिका सकते हों और इसी तागे से हम क्या करेंगे अपने वस्तरों का निर्माड करेंगे तो यहां पे हमने देखा कि जो पादपतन्तु होते हैं, मुक्रूप से जूत, पटसन और रुई होते हैं, तो इस तरह से हमारा जो यह वीडियो है, पादपतनतु, यह समाप्त होता है, अगले वीडियो में हम अध्याय का part 4 जो है सूती तागों से कताई जो है वो किस प्रकार से किजिए